Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ हेयर ग्रोथ टॉनिक शेयर करने जा रही हूँ, जो कि आपके बालों को लंबा, घना और मजबूत बनाएगा। साथ ही साथ ये हेयर रिग्रोथ जो टॉनिक है आपके बालों को जड़ से मजबूत करेगा और उसकी जो ग्रोथ है वो डबल ट्रिपल कर देगा। आजकल के दौर में हर कोई अपने गिरते बालों को लेकर बहुत ही चिंता जाहिर करता रहता है। टूटते और झड़ते बालों को लेकर लोग इतना ज़्यादा उनके मन में डर बैठ गया है कि वो महंगे से महंगे केमिकल वाले हेयर ट्रीटमेंट लेने को मजबूर हो गए हैं। अगर आप भी घने, लंबे और मुलायम बाल चाहते हैं तो आपको घरेलू उपायों पर गौर करना चाहिए ताकि बाल को पर्याप्त मात्रा में पोषण मिले और आपको केमिकल का झंझट भी ना रहे। तो मैं वीडियो स्टार्ट करूं उससे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो इसे बनाने के लिए आपको दो मीडियम साइज का प्याज चाहिए। अब आप सोच रहे होगे प्याज क्यों? तो जब भी बाल को बढ़ाना है, बाल को स्वस्थ रखना है, सुंदर मुलायम बनाना है, तो प्याज आपके बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल हो जाता है, क्योंकि प्याज का रस आपके बालों को स्वस्थ रखता है और साथ ही साथ आपके बालों की जो जड़ होती है उसे मजबूत करता है। क्योंकि जब आपके जो बाल है उसकी जड़ कमज़ोर रहेगी तो आपके बाल आपके सर में नहीं टिकेंगे। जो प्याज का रस होता है वो रूसी की समस्या भी नहीं होने देता है। अब जो सेकंड इंग्रेडिएंट इसमें ऐड करना है, एक से डेढ़ इंच ऐड करना है आपको अदरक। अब इन सारे को आप छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लीजिए। और एक बात और, जब भी आप प्याज को लें तो उसका जो वाइट वाला पोर्शन होता है, उसका जो जड़ होता है, वो आपको निकाल करके फेंकना नहीं है, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा हेयर के लिए अच्छा होता है। अब ये जो आदि है और जो प्याज है, इन दोनों को आपको मिक्सर ग्राइंडर में अच्छे से बारीक पेस्ट बना लेना है इस तरीके का। अब इसे आपको किसी भी चीज़ से, सूती कपड़े से, स्टेनर से इसका जो प्याज का रस है उसे अलग कर लेना है। आप देख सकते हो मैंने अलग कर लिया है। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक टेबल स्पून के अप्रॉक्स नारियल का तेल, क्योंकि जो नारियल का तेल है वो हमारे स्कैल्प के लिए बहुत ही अच्छा होता है। लेकिन अगर आपके पास नारियल का तेल नहीं है तो आप अपना कोई सा भी रेगुलर ऑयल ऐड कर सकते हो। अब आपका बन गया है हेयर रिग्रोथ टॉनिक, जो कि आपके बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। टूटते झड़ते जो आपकी बाल होती है, बिल्कुल हाथ में आपके छूते ही बाल आ जाती है, तो उन सारी समस्याओं को दूर करने के लिए ये बहुत ही अच्छा है, बहुत ही ज़्यादा कारगर है।
अगर आप इस टॉनिक को रेगुलर सात से आठ दिन यूज़ कर लेते हो डेली, तो आपकी जो बालों की सभी समस्या है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। लेकिन एक बात ध्यान दीजिएगा कि जब भी आप इसे अपने बालों में यूज करें उससे पहले आप अपने स्किन पे दो तीन जगह पर थोड़ा-थोड़ा पैच टेस्ट ले लें कि आपके स्किन में कहीं इरिटेट तो नहीं करती है। अगर आपके स्किन में जलन होती है तो आप इसका यूज़ नहीं करेंगे। कन्वीनियंस के लिए इस टॉनिक को आपको क्या करना है कि बॉटल में अच्छे से भर लेना है। अब आप इस बॉटल से अपने हेयर रूट में आपको इस टॉनिक को स्कैल्प में ही अप्लाई करना है, लेंथ में आपको बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करना है। धीरे-धीरे फिंगर की टिप से या फिर बॉटल से ही, या फिर आप सबसे आसान होगा कि आप कॉटन से इस टॉनिक को अपने बालों की जड़ों में अच्छे से लगा लीजिए, क्योंकि जो प्याज का रस होगा, अगर आपके बालों में रूसी की प्रॉब्लम है तो उससे आपको निजात दिलाएगा और आपके बालों को हमेशा मुलायम बनाएगा। प्याज के रस जो होती है वो आपके हेयर फॉलिकल्स को इतना ज़्यादा पोषण देती है कि आपकी जो सिर की त्वचा होती है, किसी भी प्रकार का अगर इनबैलेंस हो गया है तो उसे अच्छे से फिल करती है। और सेम आदि की भी यही है, वो आपके स्कैल्प में किसी प्रकार का संक्रमण है जिसके कारण आपके बाल झड़ते हैं, टूटते हैं, कम है, तो अगर आप अदरक का यूज़ करते हो तो आपके बाल की जो संक्रमित की समस्या है वो बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। और इसे आपको नहाने से दो घंटा पहले लगाना है, इसे आपको रात में नहीं अप्लाई करना है। और उसके बाद अपने बालों को किसी भी माइल्ड शैम्पू से अच्छे से वॉश कर लेना है। तो ये था मेरा आज का वीडियो। वीडियो कैसा लगा है इसके बारे में आप मुझे ज़रूर बताइएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो मिलती हूँ आप लोगों के साथ इसी तरीके के एक और नए बेहतरीन एपिसोड में। तब तक खुद से प्यार करिए, अपना ख्याल रखिए। Thanks for watching video. Till then, bye bye.